चंकर के शिविलिंग को बनाने के लिए मिट्टी कहां की होना चाहिए किस जगहां पर बनाना चाहिए मिट्टी में कैसा जल मिलाना चाहिए जब शिवलिन का निर्मान करें शंकर के शिवलिन को जब बनाएं तो सक्से पहले केसे बनाएं उस तक का विधान शिव महा पुराण में और लिंग पुराण में कहा गए क्यारे की मिट्टी हो क्यारा मतलब समझियेगा जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो, ऐसी जगहा का कोई भाग मिट्टी का लाया है, जहां कोई गंदगी ना करी, यह महा पुरान की कत्था कहती है, देखो, पिछले वर्ष के जो कत्थाएं आप लोग सुने हैं, उसमें शिवलिंग मट्टी का किस तरह से बनाया जाए, और कैसी लिए तो उसको सुने, क्यारे की मिट्टी, मतलब जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो, ऐसी जगह की मिट्टी को लेकर जाए, और मिट्टी को लाने के बाद थोड़ा पानी का सीचन कर दे, अर्थाथ घर में लाएं तो उससे पहले मिट्टी को पवित्र करे, अपने घर में गंगा जल रखा हो, यमना जल रखा हो, सर्यू जी का जल रखा हो, उससे मिट्टी का सीचन कर दे, मान लो अगर ये जल नहीं भी है, तो जल के अंदर थोड़ा सा इत्र डाल कर मिट्टी का सीचन कर दे, अगर इत्र भी नहीं है, तो जल के अंदर थोड़ा स उसका सीचन कर दे, पर मिट्टी पर घर में लाते से ही, यह नहीं कि मिट्टी आई लाए हो और सुमको शिवलिंग कल बनाना है, तो मिट्टी अगर एक दिन पर ले लाए हो, दो दिन पर ले लाए हो, चार दिन पर ले लाए हो, तो उसी दिन जल का सीचन होना चाहिए, यह न तिन प्रात्धव में अगर आप शिवलिंग बना रहे हैं तो तो ब्रह्म महौरत में मिट्टी को गला दो किस पानी से गलाना है उसका भी उसका भी सास्तर्वंदन कर raha किस जल से गलाया जा है शिव महापुरान की कथा कहती है अगर आपको आज शिवलिंग का निर्मान करना है शाम को आप शिवलिंग का निर्मान कर रहे हो तो अपने पानी का जो मटका होता है हंडा होता है रसोई घर में जहां पानी भर कर रखते हो उसके नजदीक में एक कलश जिसमें अलग से ताजा जल भरा जाए और उस पर प्लेट धकी हो और उस पर एक चावल का दाना रखा हो उस जल को लेकर आओ थोड़ी दिर रखा रहे आदा गंटा दो गंटा तीन गंटा पंदरा मिनिट बीस मिनिट पर वो पानी वह रखा होना चाहिए रसोई घर में विश करते हैं इसे लिए रसोई घर को तुम पूरे घर को सच्छ रखो ना रखो पूरे घर को तुम साफ रखो ना रखो और रसोई घर एकदम क्लीन होना चाहिए साफ होना चाहिए सच्छ होना चाहिए आज के जमाने में तो फिर गया पहले जब मटी के चूले होते थे जब दूला बंद होता था तो उसको गीला करकर गोबर को या पानी में उसको गीला करकर एक कपड़े को गीला करकर पूरे चोके को रसोई घर को पोचा जाता था अपंट्डिका होता था भू को मुष्ट एक तो पहला क्रम वह पार्थीव शिविल्ष निर्वान drama सावं के महीने में अगर सुभा को सिव॑ लिंघ को में ऊसका नियम ध्यारत KNOW क्या करते हैं मिट्टि को लाना है, जल्गा छीटा देना, जीटा जरूर देना, घर में लेकर आया और जल्गाचीता होना जरूर, और दो दिन तक तीन दिन तक मिट्टि रखी हुई है और उसके बाद अगर आपने पानी का छीटा नहीं दिया है और आपने डारेक्ट मिट्टी को गला दिया और उसके बद बनाया तो उसका कोई प्रमाण नहीं है जल का छीटा अब फिर उसको रख दें पंदरा दिन बाद बनाओ, चार दिन बाद बनाओ दो दिन बाद बनाओ शिवलिंग जब बनाओ तब उस मिट्टी को जो कलश आपने रसोई घर में रखा है चावल का दाना रखकर लेट के उपर अर्थाथ उस कलश का जल उस मिट्टी में थोड़ा सा डाली है क्यों डाला जाता है उसका भी भाव वर्णन किया है अब जाता है पूरे 24 गंटे के अंदर एक छण के लिए रसोई घर में 33 कोटी देवता आते हैं तो वो देवता का सारा भाव उस कलश के अंदर आ जाता है और वो जल जब हम उस मिट्टी में मिलाते हैं तो गंगा यम नासरी उसर रस्वती ये 33 कोटी देवता में तो इन सब का आनंद उससे जल में जाता है और वो जल जब मिट्टी में मिलाते हैं तो मिट्टी पवित्र हो जाती है स्वयम केलाश अधीपती के स्विकार करने के लायक हो जाती है निर्मित करने के लायक हो जाती है शिवलिंग का निर्मान अब शिवलिंग का निर्मान कैसे करना मिट् पात्र को पात्र जो होता है उसके नीचे बेल पत्र रखी जाता है कि क्या रखना है एक बेल पत्र शंकर को जहेल ने के लिए कौई साधर्ण नहीं है पात्र जिसमें जहेला जा Dema स्वयम गंगा शिवकी जटा में और आप शंकर के श्विलिंग का निर्मान कर रहे हो कोई साधर्ण नहीं हो सकता है बस एक बेल पत्र बेल पत्र भी सीधा और इस बेल पत्र की जो डंडी है वो उत्तर दिशा में रखना है थाली के अंतर जब आप शिवलिंग का निर्मान कर उत्तर इसके उपर जो गलाई हुई मिटी है वो डाल दीजिए और डालने के बाद सबसे पहले शिवलिंग का सुरूप बनाना सबसे नीचे की जलाधारी नहीं बना क्या बनाना है शिवलिंग का सुरूप बनाने के बाद उसी शिवलिंग के पास में और मिट्वी डाल लीजिए फिर जलाधारी का निर्मान को फिर जलाधारी शिवलिंग जलाधारी निर्मित हो गई शंकर जी का संकून परिवार सभी पर इंट करा शिवलिंग एक वार्षर जितने भी पर बेठे हैं सम्मों कि'm कृटा सुन रहे हैं ठ॥ फोग ईट पर सुन रहे हैं एक वर साथ में समझें वापिस निर्माण को शिवलिंग निर्माण को मिंटि लाए सब से की जलगा चीटा दिया, रखा, जब शुविलिंग बनाया तो एक कलश पानी पहले से दो घंटा, आदा, घंटा, पंदा मित, बीस मिनिट पहले उसको रख दिया, उसी पानी से उसको गीला करा, गीला करने के बाद उसका निरमान सब से पहले बेलपत्री, बेलपत्री के उप्र मिट्टी मिट्टी के उप्र रख़े शिविलिंग का निर्मान पिर जलाध्री का निर्मान I offer बाबा Kवा talk सुन्द भाव करें हभिशेख करें ऊजन करें और एक पातियत रखना पार्थिव शिवलिंग का अगर निर्मान करा है तो आपको वो पार्थिव शिवलिंग को रात्री होने से पहले विसर्जन होना ज़रूरी है हाँ अगर कोई शिवरात्री का दिन है तो फिर आप पूरी रात रख सकते हो हार्ताली का तीज का दिन है पूरी रात रख सकते हो बड़ी तीज है छोटी तीज है आप शिवलिंग बनाए हो तो आप पूरी रात रख सकते हो विशेश कोई उस सब है स्रामन का महिना है पूरी रात रख सकते हो पर बाकी के समय अगर आप शिवलिंग का निर्मान करें तो उसको सूर्यस्त होने के पहले आप उसको नदी में, जल में, जलाशे में विसर्जन करें, और ध्यान दीजेगा, विसर्जन करते समय, जब आप विसर्जन करें, पानी में अपने पात्र को, शिविलिंग को जब छोड़ें, उस समय पर ध्यान दीजेगा, कि शिविलिंग की जो जल की धार है, जिसका उत्तर की और जो जल की धार होती है, विस्तरजन करते समय वो जल की धार अर्था, वो उत्तर का भाग हमारी और होना चाहिए, और थाली इस तरह से पकड़ें, कि वो भाग हमको जब डालें, तो वो भाग हमको दिखे, थोड़ा सन्ना जा रहा है पा पार्थिव शिवलिंग का निर्मान करना और उसकी अराधना करना उसकी अराधना करना कई लोग करते हैं बना भी लेते हैं पूजन भी करते हैं और कई बार करते हैं हमारा अपकाम नहीं तो उसमें भगवान का दोश नहीं है दोश अपना देखो आप आए नहीं सुबा हो ग ब्राहमन स्वेत मिट्टी का बनाए बैश्य फीनी मिट्टी का शिलिंग बनाए च्छत्री लाल मिट्टी का शिलिंग बनाए शुद्र काली मिट्टी का शिलिंग बनाए अगर मिट्टी नहीं मिलती है तो तुमारे गमले में जो भी मिट्टी हो वो जिस जिस कलर की हो उस कलर करके शिविलिंग को बनाने के लिए मिट्टी कहां की होना चाहिए किस जगहां पर बनाना चाहिए मिट्टी में कैसा जल मिलाना चाहिए जब शिविलिंग का निर्मान करें चंकर के शिविलिंग को जब बनाए तो सबसे पहले केसे बनाए उस तक का विधान शिव महा पुरा में कहा गया क्यारे की मिट्टी हो क्यारा मतलब समझियेगा जिस मिट्टी पर कोई गंदगी ना करी गई हो ऐसी जगा